लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी 400 के पार की बात कर रही है, लेकिन वहीं पर Congress ने इस पर पलटवार कहा है और ये कहा है कि फिक्सिंग के बिना ये संभव नहीं है। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री Jaiveer Singh हमारे साथ मौजूद हैं। Congress कह रही है कि बिना मैच फिक्सिंग के 400 पार का आंकड़ा संभव नहीं है, बड़ा आरोप लगा रही है आपके ऊपर।
अगर हार गए तो यही कह दो कि मैच फिक्सिंग हो गई, ईवीएम में गड़बड़ी कर ली। जनता के जनादेश को स्वीकार करना चाहिए। जनता के जनता पहले वो अपना बहाना बनाने का तरीका तलाश रहे हैं ना, ताकि बाद में यही चिल्ला सकें, यही कह सके कि वो तो आशंका हमको पहले से ही थी, हम तो पहले से ही आशंका व्यक्त कर रहे थे।
जनादेश के पहले ही इस तरीके का आरोप लगा।
लेकिन हम समझते हैं कि देश की जनता का आशीर्वाद इस समय आदरणीय मोदी जी की नीतियों को लेकर के, उनके कार्यक्रमों को लेकर, जन कल्याणकारी योजनाओं को लेकर, बिना किसी जाति सांप्रदायिक भेदभाव के हर उस व्यक्ति को जन कल्याणकारी योजनाओं को दरवाजे तक पहुंचाने का काम, बिना भ्रष्टाचार के पहुंचाने का काम, एक रुपया का एक रुपया पूरा पहुंचा करके उसके अकाउंट में पहुंचाने का काम आदरणीय मोदी द्वारा किया गया है। हिंदुस्तान का कोई व्यक्ति जो गरीब हो आज नहीं कह सकता है कि भारत सरकार या स्टेट गवर्नमेंट की किसी योजनाओं को उनको लाभ नहीं मिला है। किसी न किसी योजना का लाभ एक एक व्यक्ति को देने का काम हमारी सरकार ने किया है और बिना किसी राजनीतिक, सामाजिक या सांप्रदायिक भेदभाव का किया है। उसी का परिणाम है कि आज देश हमारा पाँच ग्यारहवीं अर्थव्यवस्था में हमें चौदह मिला था, आज हम दुनिया की पांचवी अर्थव्यवस्था हैं और बहुत शीघ्र हम तीसरी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं। ये है मोदी जी का कमाल। आज देश में जिस तरीके से लोग गांव के हर गरीब को जन कल्याणकारी योजनाओं के द्वारा आवास, उज्ज्वला, शौचालय, हमारा आयुष्मान भारत, तमाम दर्जनों योजनाओं का लाभ जिस तरीके से मिला है, पारदर्शिता से मिला है, गुणवत्ता से मिला है, ईमानदारी से मिला है, बिना किसी दलाली या भ्रष्टाचार के मिला है, उसी का परिणाम है। और जिस तरीके से आज इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो, सीमा की सुरक्षा की बात हो, विश्व में बढ़ती हुई धमक की बात हो, या विभिन्न कार्यक्रमों के मार-, मार्फत विश्व पटल पर भारत के छा जाने की बात हो, चंद्रयान थ्री की बात हो, जी ट्वेंटी की सफलतापूर्वक अध्यक्षता निर्वहन करने की बात हो, आज भारत बहुत आगे निकल चुका है और हम विकासशील भारत से विकसित भारत बनने का इन सालों में दो हज़ार सैंतालीस तक लक्ष्य पूरा करने वाले हैं। इसी के लिए देश की जनता का आशीर्वाद मिलेगा।
अच्छा, एक समय देश की सबसे बड़ी पार्टी कहे जाने वाली Congress आज ढूंढने से प्रत्याशी नहीं मिल रहे हैं। घर बताती थी अमेठी और रायबरेली को, इसके वजह क्या देखते हैं? आपको लगता है कि जो दूसरे प्रत्याशी हैं वो आप लोगों के खिलाफ चुनाव ही नहीं लड़ना चाहते या Congress के पास प्रत्याशी नहीं है?
हमें लगता है कि जिस तरीके से देश का नब्ज हर पार्टी जान रही है, लोकतंत्र में किसको नहीं मालूम क्या धरातल की स्थिति है, सबको मालूम है, भले ही वो विपक्ष कहे न कहे, विपक्ष को भी दिखाई पड़ रहा है, जो लड़ने वाले प्रत्याशी हों, राजनीतिक किसी दल में राजनीति कर रहे हैं वो लोग हों, उन्हें भी धरातल की सच्चाई पता है, उन्हें भी पता है कि जमानत बचने वाली नहीं है, उन्हें भी पता है कि बुरी तरह हारेंगे। इसलिए आज जनता का पूरा वातावरण भाजपा में हो गया है, भगवा में हो गया है और हम 80 की 80 सीटें UTTAR PRADEsh में जीतने जा रहे हैं।
अच्छा, कल ओवैसी, पल्लवी पटेल यहाँ पर हुए, उसके पहले अगर बात करी जाए Akhilesh Yadav, ममता बनर्जी, तमाम लोग एक साथ हुए। आपको लग रहा है कि एनडीए से जो है सभी लोग घबराए हुए हैं, एक होके ये लोग कुछ कर पाएंगे, कमल को खिलने से रोक पाएंगे?
कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम लोग शुरू से ही कह रहे हैं कि हम 60% से ऊपर मत प्राप्त करेंगे, बाकी 40 उसमें भी हमारी भागीदारी रहेगी। ये लोग मिलके लड़ें, अलग अलग लड़ें, आपस में गरियाएं जुतियाएं या इकट्ठे हो जाएं, इसका हमारी सेहत पर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। हम प्रचंड बहुमत से जीतेंगे। जनता का आशीर्वाद हमारे साथ है, हमारी नीतियों, रीतियों, कार्यक्रमों के साथ है और देश के उज्जवल भविष्य के लिए, ताकतवर सशक्त भारत बनाने के लिए, विकसित भारत बनाने के लिए देश की जनता का मूड बन चुका है कि तीसरी बार 400 पार के साथ मोदी जी को पीएम बनाना है।
अच्छा, पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई मुख्तार अंसारी की, बताया गया उसमें कार्डियक जो है अरेस्ट हुआ था। उसके बाद स्वामी प्रसाद मौर्य आवास पर पहुंचे, बताया गया जहर दिया गया। कल ओवैसी भी पहुंचे और आज ये बताया जा रहा है पूर्व सांसद धर्मेंद्र यादव भी पहुंच रहे हैं। आपको लगता है कि राजनीति करने का प्रयास किया जा रहा है इस पूरे मामले पर?
देखिए, मुख्तार की जो मौत हुई उसके विषय में हमारी जुडिशियल इंक्वायरी दो तरह की, सीजेएम संबंधित सीजेएम चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट जांच कर रहे हैं और एक जिले की एडीएम जांच कर रही हैं। दोनों की जांच प्रामाणिक तत्व सारी कार्रवाई विधिवत चल रही है और बारीकी से चल रही है और बहुत कायदे से चल रही है। उसका जो भी निष्कर्ष आएगा उसके आधार पर आ, सारी चीज़ें सिद्ध हो जाएंगी। लेकिन आ, मौत पर राजनीति तौर पर रोटी, राजनीतिक रोटी सेकने का काम, वोट हथियाने का काम, सांप्रदायिक रूप से बंटवारे का काम करने का काम विपक्ष कर रहा है और मैं समझता हूँ कहीं भी उचित नहीं है। इस तरह के कार्यक्रमों से, इस तरह की बातों से बाज आना चाहिए।
एक आखिरी सवाल सर, Akhilesh Yadav ने आज ईडी सीबीआई में से फर्स्ट लेटर लेकर कहा इलेक्शन कमीशन इंडिया जो है वही इनको रोक सकता है अगर वो निष्पक्ष तरीके से चुनाव संपन्न कराता है।
मुझे लगता है कि निष्पक्ष चुनाव तो भारत की जो निष्पक्ष चुनाव प्रक्रिया है, जिसमें स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से चुनाव कराने की बात कही गई है, ये भारत से दुनिया के तमाम लोकतांत्रिक देश सीखने का काम करते हैं। हमारे भारत निर्वाचन आयोग के अधिकारी विदेशों में जाके अन्य देशों को पाठ पढ़ाते हैं कि किस तरह निष्पक्ष चुनाव कराने की प्रक्रिया संपन्न की है। इसलिए चुनाव आयोग पर उंगली उठाना मैं समझता हूं कहीं से उचित नहीं है। स्वतंत्र और निष्पक्ष रूप से चुनाव होते रहे हैं और आगे भी होंगे। वर्तमान चुनाव भी बहुत निष्पक्षता के साथ संपन्न होगा। आप देख रहे होंगे कि हमारे भारत निर्वाचन आयोग ने बहुत सारे कदम पर डे उठाए जा रहे हैं जो निष्पक्ष और स्वतंत्र रूप से चुनाव कराने के लिए आवश्यक है।
बहुत शुक्रिया बात करने के। UTTAR PRADEsh सरकार में कैबिनेट मंत्री Jaiveer Singh हमारे साथ मौजूद थे। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट शुभम के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.